ये मसला केवल भाजपा का नहीं, देश के मुकद्दर का है। भाजपा अनंत काल तक तो सत्ता में नहीं रहेगी। मैं बात कह रहा हूँ, जवाहरलाल जैसी प्रेस काउंसिल बना के गए वैसा क्यों नहीं बन जाए? या बाद में भारत ने एडिटर्स गिल्ड बनाई, भारत ने ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन बनाई, अच्छे से चल रही है, क्या समस्या है?
होना चाहिए, बोर्ड गठित होना चाहिए इसके लिए।
ठीक है, इसमें मुझे सरकारी खास तौर पर समाचार से जुड़े मसलों पर नौकरशाही का नियंत्रण एक स्वतंत्र समाज के लिए अच्छा नहीं। मैं बहुत आग्रहपूर्वक अनुरोध करूँगा सरकार से, इस पर पुनर्विचार होना चाहिए। ज्यादा नहीं कर सकते तो इतना तो कर दीजिए कि न्यूज और नॉन न्यूज का ट्रीटमेंट अलग रखिए। न्यूज को केवल उसी फील्ड के गणमान्य लोगों के कमेटी के भरोसे रखिए। क्या प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया काम नहीं कर रही? उसको अर्धन्यायिक अधिकार दिए हैं भारत ने, वो नोटिस दे सम्मन करती है, जेल कर सकती है, माफी मंगवा सकती है। क्या वैसी संस्था नहीं बन सकती थी? हां, आप कोई बसेपुर मिर्जापुर कौन कौन बना रहे हैं, उनके लिए एक व्यवस्था बना दीजिए, बाद दस बाबू बैठा दीजिए पाँच की जगह, मुझे कोई दिक्कत नहीं। और एक बात अमित भाई कहूँ आपसे, हम लोग गलती खुद करते हैं, है ना, दूसरे पर फेंकने के लिए पानी गर्म करते हैं और भगोना गिर जाता है अपने ऊपर, तो हाय हाय करते हैं, ठीक है ना, हो जाता ना कई बार ऐसा। एक बात बताऊँ आपको, सारे नेता विवेक बैठे हैं, आप हो, जीशान हैदर हैं, सारे नेताओं से जब मैं पूछता रहा कि भाई अपराधियों को टिकट क्यों देते हो, तो आप लोग मालूम क्या कहते थे? क्या? अरे जनता जिता के भेजती है, लोकतंत्र है, कैसे रोक देंगे? सबने कहा, ठीक। वही बात तो अभी इकबाल जाफरी कह रहे हैं कि इसकी जो व्यूअरशिप है वो बता रहे हैं कि लोग मां बहन की गाली सुनना चाहते हैं। मुझे आपका वो तर्क मंजूर नहीं था राजनीति का, ना ये तर्क मंजूर है। नहीं, लोग जीवन में मर्यादाएँ रहनी चाहिए। आप नहाते हैं तो गुसलखाने में दरवाजा बंद करके नहाते हैं, ये तर्क तो नहीं चलेगा। दुनिया नहाती है जी, इसमें क्या नई बात है, अगर हमने दिखा दिया खुले में, नहीं जी, ऐसे नहीं चलेगा। शयन कक्ष और पूजा कक्ष दोनों की मर्यादाएँ भारत के लोग जीवन में अलग अलग हैं कि नहीं है? वो नहीं चल सकता। लेकिन रास्ता आप लोगों ने खराब किया, विवेक साइलस की पार्टी ने, अमित पुरी की पार्टी ने, जीशान हैदर की पार्टी, यानी भारत की राजनीति ने। मैंने किसी भी अपराधी का नाम लिया कि उसको क्यों जिताया, क्यों मंत्री बनाया, क्यों एमएलए बनाया, बोल लो आप कौन होते हैं अग्निहोत्री जी? वो तो एक लाख सत्तर हजार से जीता है।
वही बात तो इकबाल जाफरी कह रहे कि जो जितनी गाली ठेल रहा है उसका सीरियल उतना ही हिट जा रहा है। तो जब हम आपको नहीं रोक पाए तो इनको कैसे रोक लेंगे? मेरे पास तो नैतिक अधिकार खत्म कर दिया आप लोगों ने ना, मेरे से मतलब समाज के पास। क्यों किया ऐसा? अपराधी है तो अपराधी है मित्र, चाहे वो अन्ना हो, चाहे अतीक हो, चाहे फूलन देवी रही हो, चाहे मुख्तार अंसारी हो, सैकड़ों नाम है उत्तर प्रदेश के लिए तो क्या, और सब दल ने उनके साथ बैठकर मोहब्बत की है, इजहार मोहब्बत। वही वही बात तो ये बच्चे कह रहे हैं नई पीढ़ी के, इकबाल जाफरी, कि जब जनता देखना चाहती है तो सब दिखाएँगे जी खुल्लम खुल्ला। और यही बात चरस बेचने वाला कहेगा, पुरी जी लिख लो मेरी बात, जो भारत आप राजनेता बना रहे हो उसमें चरस अफीम बेचने वाले भी थोड़े दिनों बाद यही कहेंगे कि जब जनता सुट्टा मारना चाहती है तो अमित पुरी क्या तकलीफ है? तब क्या बोलोगे? तब क्या बोलोगे भैया? पुलिस का डंडा तो चला सकते हो आप लोग, नैतिक अधिकार तो नहीं रहेगा ना क्या? यही बात कच्ची पी बनाने वाला बोलेगा कि जनता पी रही कच्ची, आपको क्या तकलीफ है? यह तर्क नहीं चलेगा। नहीं, लोक जीवन की, सामाजिक जीवन की मर्यादाएँ रहनी चाहिए। और अंत में मैं एक बात महत्वपूर्ण कहता हूँ, इसको एसओएस मान लीजिए। आप गलत दिशा में चले गए, उसके पीछे आपका मंतव्य जो भी हो सरकार का, मैं अगर होता उस नीति फैसले लेने वाले समूह में, तो मेरी पहली चिंता आज के भारत को देखते हुए व्हाट्सएप होती कि मैं व्हाट्सएप को नियमन के तहत कैसे लाऊं, और अगर नहीं आ सकता व्हाट्सएप नियमन के तहत तो बंद कर देना बेहतर। वो तो बिल्कुल आप ये समझ लीजिए ह्यूमन बम कितना घूम रहा है, और गांव-गांव बच्चे बच्चे के हाथ में व्हाट्सएप है भाई। पुरी साहब, एक मैसेज चुनाव हरा देगा, एक मैसेज चुनाव जिता देगा, देखिएगा आगे चल के क्या हो। रात में 12 बजे पोलिंग की, रात 12 बजे अगले दिन पोलिंग हो, एक मैसेज फ्लोट हो जाए, जब तक आप जानोगे जानोगे कि क्या हो गया तब तक तो पोलिंग हो जाएगी सुबह। क्या करिएगा, बाद में मुकदमा कल लिखाते रहिएगा, उस पर चिंतन नहीं।
चिंतन क्या हो रहा है कि जो दो चार पत्रकार कुछ बोल रहे हैं, अपना वीडियो बना के डाल रहे हैं, बोले इसको नियंत्रण में लो, उतने भर से कुछ नहीं होगा। और अंत में मुझे जो समझ आता, जितना तकनीक मैं समझता हूं, <coughs> एक बार अमर सिंह का मामला था, आप सबको याद होगा, मैं उसके डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा, ब्रजेश भाई को भी याद होगा। अमर सिंह सुप्रीम कोर्ट गए, बोले जी ये बंद कराओ। और एक बार चिदम्बरम जी का मामला था, उन वो भी गए सुप्रीम कोर्ट, क्या बोले ये नहीं दिखाई जानी चाहिए कहीं। क्या कोर्ट ने कह भी दिया कि जी नहीं दिखानी कहीं नहीं, सोशल मीडिया फलान ढिकान पर नहीं होगी। क्या उन्होंने दस दस लड़के भी रख दिए अपने कोठी में, डिलीट करते रहो। वो डिलीट करें दूसरे नाम से, फिर फिर डिलीट करें तीसरे नाम से। क्या देश में कोई बचा नहीं जिसने वो सीडी देखी नहीं? बताओ। कोर्ट का आदेश भी रहा और सीडी भी चली, प्रसाद की तरह बटी। तब क्या करेंगे? ऐसा ब्रह्मास्त्र मत चलाइए जो हुकूमत की हनक को ही कम कर दे। आप ये तमाम बाबू बैठाल दिए, वो कानून पत्रक बना भी दिए और उसके बाद भी नहीं रुका, तो कितनी खिल्ली कटेगी भैया। भारतीय गणराज्य चाहे और वो काम फिर हो ना पाए। ये भी सोच, आते उत्साह में मत भागिए मित्र। सोचिए, क्या आप यूट्यूब को, सबका पिता कौन है? पितामह यूट्यूब, हम तो वही है ना। क्या भारत का कोई कानून यूट्यूब को कुछ डालने रोकने से मना कर सकता है? नहीं ना। अब सीमाएं रही कहां? अब भौगोलिक सीमाएं डिजिटल में कहां है जो आप कोर्ट से लागू करा लोगे? कोई ये कह सकता है कि ये Facebook की जो पोस्ट है ये हरदोई वाले देखेंगे, शाहजहांपुर वाले नहीं देखेंगे? अखबार हो तो रोक दिया जाएगा, चैनल हो तो स्विच बंद कर दोगे, रुक जाएगा। इसका क्या करोगे? इसलिए मैं कहता हूं सोच समझ के निर्णय लीजिए। और जहां तक समाचार का प्रश्न है, उसको उस फील्ड के विद्वान लोगों के हाथ से ही नियंत्रित कराइए। नेताओं ने जब अपने लिए कोई ऐसी कमेटी दूसरों की नहीं बनाई, तो दया करो महाराज, समाचार वालों को भी अपने जो उनके बुजुर्ग हैं उन्हीं से नियंत्रित होने दो। धन्यवाद।